नमस्कार, मेरा नाम अरुन कुमार है, मैं एक साइबर सेक्योर्टी प्रैक्टिश्नर हूं, पिछले लेक्ट्र में हमने समझा कि information security क्या होती है, उसकी definition क्या होती है, हमने अलग-अलग definitions देखी और हमने ये देखा कि security models को discuss करते हुए कौन से models का use किया जाता है, कौन से issues को address करते हुए कौन से models का use किया जाता है, जैसे कि CIA triad, confidentiality, integrity, availability triad और the parkarian hexart, जिसमें तीन की जगा, 6 different terms है, आज हम देखेंगे कि कितने type के attacks होते हैं, information security domain में attacks के types क्या होते हैं, और हम ये समझेंगे कि defense and depth, जो terminology है, वो कैसे use की जाती है और कैसे वो layered approach कहलाती है Attacks के types क्या होते हैं, तो basically there are four types of attacks, चादरा के होते हैं, सबसे पहला है Interception, दूसरा Interruption, तीसरा Modification and चौथा Fabrication, तो जो चारो attacks हैं ये एककुल मिलाकर CIA triad में applicable होते हैं, तो अगर आपकी confidentiality lose होती है, तो जरूर नहीं कि सरफ Interception हुआ है, या Interruption हुआ है, या Modification या Fabrication हुआ है, ये चारों में से कुछ भाग confidentiality lose होने में applicable हो सकता है, वो हम देखेंगे, तो suppose Interception हुआ, तो Interception समझते हैं कि Unauthorized Access, आपने यहां से email बेजा, Computer A से, Computer B के लिए, एक बीच में Computer C ने उसको पढ़ लिया, तो वो उसका Unauthorized Access हुआ, वो authorize नहीं था, आपने Computer B के लिए बेजाता है, तो यह attack, जो है, यह generally confidentiality को attack करता है, जब यह Interception होता है, तो confidentiality lose हो जाती है, क्योंकि जो email आपने Computer B के लिए बेजाता है, वो आप Computer C को भी पता है, Interception ज़रूरी नहीं कि in transit data पे हो, यह stored data पे भी हो सकता है, आप एक Computer User हैं, और आपके Department में 10 User और हैं, 10 मेंसे 7 किसी data को access करने के लिए authorize हैं, 3 नहीं हैं, तो जो बाकी 3 मेंसे कोई भी किसे दिन अगर उसको access करता है, तो वो stored data पे Interception हो गया, इसकी एक खासियत है कि अगर यह Interception का attack अच्छी तरह से किया जाए, तो detect करना बहुत मुश्किल होता है, दूसरे attack पर आते हैं, Interruption, Interruption वर्ट से ही समझ जाए कि यह एक attack है availability पे, आपको को information available है और उसको interrupt कर दिया गया, आपके network को interrupt कर दिया गया, आपकी email service को interrupt कर दिया गया, तो वो availability उसकी कम हो गया, बट अगर इसी Interruption को किसी database पे लगा जाए और database से fetch करने के तरीकों को बदला जाए, तो आपको लगता है कि यह integrity को भी attack करेगा, जिस तरह से database में data fetch होता था पहले और अब हमने कुछ configuration files को interrupt किया और उस तरीके को बदला, तो data तो अभी भी fetch हो रहा है, लेकिन वैसे नहीं जैसे पहले होता था, तो integrity of the data fetched is also attacked, तीसरा जो type का attack है वो है modification, modification, modification से आप समझते हैं कि आपने transit data या stored data को modify कर दिया, तो यह attack भी primarily integrity को attack करता है, बट यह तब integrity को attack करता है, जब वो document हो, suppose करें कि कि किसी web server की configuration file को हमने attack कर दिया, हमने उसे modify कर दिया, तो हो सकता है कि web server अब available ही ना हो, लोग उसको access ही ना करता है, तो integrity और availability दोनों को इस type attack के attack में target किया जाता है, चौठा जो attack है, उसका नाम है fabrication, मतलब आप के पास ना तो center का data है, ना receiver का, आप खुद से एक traffic generate कर रहे हैं, खुद से data generate कर रहे हैं और वो receiver के पास भीज रहे हैं, primarily इसमें भी integrity को attack किया जाता है, बट अगर क्या आप आप बहुत सारा traffic generate कर पाएं, और किसी service पर उसको भेजें, तो क्या वो service बाकी genuine logo के लिए unavailable नहीं होगी, हो जाएगी, तो availability भी इसमें attack होती है, तो fabrication वाले attack में integrity and availability दोनों को target किया जाता है, चलिए अब देखते हैं कि कुछ जो main शब्द information security में use होते हैं, उनके क्या हैं, तीन शब्द हैं, पहला threat, दूसरा vulnerability और तीसरा है risk, threats, threats का मतलब ऐसी चीज जिसमें potential है, potential to cause harm, harm की intensity depend करता है कि कहां पे है, कौन से computer में है, कौन से system में है, किस तरह के network पे है, but threats are those which have the potential to cause harm, दूसरा है vulnerability, vulnerability आप समझें तो एक तरह की weaknesses हुई, जिन को use करके हमें harm किया जा सकता है, तो अगर मैं threat और vulnerability को जोड़ दूँ, और प्रोजमरा की जिंदगी में अपनाई कर दूँ, तो सोचि अगर आपके पास लकडी का घर है, और पास में ही fire है, तो fire आपके लिए threat हुई आपकी vulnerability क्या है, कि आपके पास लकडी का घर है, वहीं अगर आप आगे जाएं तीसरे शक्त पर, risk, risk वो है उस event का likely root है कि कुछ बुरा होगा, तो अगर वापस उस example पर जाएं जहां लकडी का घर है और सामने fire है, तो fire अगर लकडी के घर में लगेगी तो क्या होगा, घर जल जाएगा, यह आपका risk है, ऐसे ही अगर हम information security पे इस analogy को लाएं, तो एक operating system है, जिसमें notified update, Microsoft ने बताया है कि इसको आप update कीजिए, यह vulnerability है, अगर आप उसको update नहीं करते हैं, तो वो एक threat है, और यह risk जब बनेगा, जब कोई attacker उस vulnerability को exploit करते हुए, आपका personalized data steal कर लेगा, तो to have a risk, vulnerability और threat का होना, जरूरी है, इन सब के साथ, कुछ शब्द और जोड़े गए, इन में चौथा शब्द है, impact, हमें यह ज़रूर देखना चाहिए कि, जो asset threat के under the threat है, उसकी value क्या है, सपोज आपका जो computer है, जिसमें operating system patch नहीं है, और notified vulnerability है, और अगर वो attack हो जाता है, तो यह देखिए कि, क्या आपने उसमें अपनी sensitive information store की थी, अपनी banking information, अपनी आधार details, अपने important research paper, आपकी intellectual property store की थी, तो वहाँ जो value है, उस asset की बढ़ जाती है, और अगर वो asset attack होता है, तो आपका value loss, यह कहें कि impact बढ़ जाता है, और आपके लिए वो नुक्सान दे हो सकता है, बट वहीं अगर वो ऐसा computer है, जिस पे attack होने के बाद, कोई भी ऐसी information नहीं है, जो आपके लिए important है, तो जो impact है, वो थोड़ा कम हो जाता, तो impact is also important point, हमें देखना पड़ेगा कि asset की value कितनी है, जो threat के अंदर है, कई लोग इसको risk appetite भी कहते हैं, अच्छा, इन सब के साथ, अब हम यह समझते हैं कि, कुछ ऐसे controls जो आप लगा सकते हैं, information security में, वो क्या है, तो सबसे पहला control है, physical control, तो physical control से आप समझ ज fences से related है, gates से related है, access system से related है, यह AC से भी related है, AC system जहाँ पर आपका web server या data base है, उसको एक conducive environment चाहिए, fire suppression system से related है, physical से मतलब, आपने physically उसको कितना protect किया है, logical अगर बात करें, तो जादा तर यह logical controls technical होते हैं, जैसे कि किसी server का access, administrator के पास है, manager के पास है, but common user के पास नहीं है, इसमें firewalls आ जाते हैं, कुछ department के लोग इतनी दीगूई websites देख सकते हैं, आप कुछ लोग नहीं देख पाएंगे, तो यह firewall हो गए, एक तरह का logical control होता है password, कि आपकी password policy क्या है, आप password जब user को बोलते हैं, कि user आप अपना password set कीजिए, तो क् आप उसे कुछ भी password रखने देते हैं, या उसे बोलते हैं, कि एक combination होना चाहिए भाई, uppercase, lowercase, special character और numbers का, यह एक तरह की password policy है, password policy में एक addition यह भी होता है, कि आप user को कहते हैं, कि भाई, हर 90 दिन में आपको password change करना है, यह logical controls हुए, उसके बाद आता है administrative controls, यह आपके administration के rules क क्या है, सबको, क्या सबको user name password दिया जाएगा, क्या सबको address होगा, क्या सफाई करने वाले जो आपके हैं, उनको भी username access दिया चाहिए, क्या जो आपका CEO है, topmost boss है, क्या उसको भी web server का address चाहिए, क्या procedure है, क्या guidelines है, तो generally इनको हम कहते हैं, कि यह वो control है, जिनका nature paper है, they are on paper, आएए देखते हैं कि एक strategy जो बहुत popular है, बहुत applicable है information security domain में, उसे कहते हैं defense in depth, और defense in depth कोई magic bullet नहीं है, कि हमने defense in depth कर लिया, तो हम protect हो गए, मेरी मानिये तो defense in depth करने के बाद भी, हम या कोई भी पूरी तरह से यह नहीं कह सकता है, कि हम protected हैं, कि organization protected है, यह एक strategy है, इसमें कही तरह की layers होती है, और defense in depth हर organization के लिए अलग होगा, एक-एक organization जो research and development में है, उसके लिए defense in depth की strategy अलग होगी, वहीं एक organization जो marketing में है, उसके लिए defense in depth की strategy अलग होगी, जो आप चित्र देख रहे हैं, वो इतरह से layers हैं, जिसमें की defense in depth का indication है, मैं आपको मताता हूँ कि हर layer पर more or less क्या controls applicable होते हैं, जिसकी वज़े से हम defense in depth achieve कर सकते हैं, बट इसको यह नहीं माना जाएगा कि अगर हमने यह sub कर लिया, तो हम protected हैं, तो आईए देखे data layer पर क्या हो सकता है, data layer पर encryption हो सकता है, हम penetration testing कर सकते हैं, कि data में penetration testing करवा सकते हैं, application level पर या application layer पर हम content की filtering कर सकते हैं, sub users को, sub sections को same data नहीं जाए, इसको जितना चाहिए, इसको जितने की जरुरत है, उसको वही data access हो, validation हम कर सकते हैं, host layer पर हम antiviruses लगा सकते हैं, firewalls enable कर सकते हैं, IDS IPS लगा सकते हैं, internal network जो layer हुई, वहाँ पर हम आमतोर पर IDS IPS लगाते हैं, internal audits करवाते हैं, to reinforce the network, और जो network parameter side है, जो network से बाहर की तरफ और अंदर की तरफ देखते हैं, वहाँ हम logging parameters, logging controls लगा सकते हैं, packet inspection कर सकते हैं, कि बाहर से कौन सा packet अंदर आया, stateful या stateless deep packet inspection कर सकते हैं, packet से मेरा मतलब यहाँ जो data flow है, जो information flow है, in or out, अब जो external network है, बाहर का जो network है, बहाँ से आपको करना है, तो वहाँ आप VPN यूज कर सकते हैं, बहाँ भी आप pen testing करा सकते हैं, external network से pen testing करा हैं, logging कर सकते हैं, audit trails maintain कर सकते हैं, तो यह एक concept हुआ, defense in depth का, जो की layered approach है, आज की lecture में हमने यह समझा कि, what are the possible kind of attacks, what is defense in depth, एक ऐसे layered approach हम अपना कर, एक organization, एक system, एक corporate body को, high level of security provide कर सकते हैं, I am not saying complete, हम complete security नहीं दे पाएंगे, but high level of security, with defense in depth, we can achieve, we can cover most attack vectors, thank you, अगले lecture में हम information security management systems की बाप करेंगे, intelligence controller में हम तुघस, तुदस, बाप कर रचे बाप में हम एक हम एक आए, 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 आए. अज़स, आए, आए. आए.